Crypto market में आखिर चल क्या रहा है, हो क्या रहा है, बिटकॉइन के प्राइस कहाँ चल रहे हैं, किस लेवल पे चल रहे हैं और क्या गेम मार्केट में हो रहे हैं, बात करेंगे। शुरुआत करना चाहेंगे टॉप गेनर से। आज का टॉप गेनर इस टाइम पे जो चल रहा है वो है A M B coin. A M B की अगर हम बात करें zero point zero zero seven one से zero point zero zero nine nine, यानी एक ज़ीरो किल करने की कगार पे कॉइन पहुंच चुका है। और अगर हम थोड़ा डेली टाइम फ्रेम पे चलें तो आप देखो यहाँ पे जो लेवल चल रहे थे इस कॉइन के, वहाँ से ये कॉइन ऑलमोस्ट डबल आ गया है। 49 से, ठीक है, 49 50 से दो जीरो के साथ कहाँ आ गया, एक ज़ीरो किल करने पे आ गया, मतलब प्राइस यहाँ से डबल हो गया इस लेवल से। ये है करंट लेवल, 28% आज ए एम बी पंप कर रहा है। बिटकॉइन के प्राइस में काफ़ी ज़्यादा उठा पटक है। क्यों? क्योंकि फर्स्ट वीक है अगस्त मंथ का, मतलब अभी तो दूसरा दिन ही है, और फर्स्ट वीक यानी मतलब ये जो वीक शुरू हुआ है इसकी क्लोजिंग का वेट हमको यहाँ पे करना पड़ेगा। और कल सैटरडे है, परसों संडे है, तो गेम करने का मौका इस वीक के अंदर बिटकॉइन गेम कर रहा है डेफिनेटली। पैंसठ हज़ार चार सौ तक बिटकॉइन के प्राइस गए, लेकिन आप देखो पैंसठ हज़ार चार सौ से बासठ हज़ार चार सौ पे गिर गए सिर्फ। यहाँ पे अगर मैं 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे सम चलूँ तो आप यहाँ पे क्लियरली समझ पाओगे, सिर्फ एक घंटे के अंदर, एक डेढ़ घंटे के अंदर बिटकॉइन का प्राइस पैंसठ हज़ार डॉलर से कहाँ गिर गया, बासठ हज़ार चार सौ पर। जब इस तरह के डंप आते हैं ना तो क्या होता है, इस तरह के डंप क्लियर इंडिकेशन होते हैं कि यहाँ पे लिक्विडेशंस हुए हैं। ये गेम सिर्फ सिर्फ लिक्विडेशन का है। तो चलेंगे लिक्विडेशन चार्ट के ऊपर, कितना लिक्विडेट हुआ है, थोड़ा सा अलर्ट रहिएगा। गेम हो रहे हैं मार्केट में और प्रॉफिट मिल रहा है लॉन्ग शॉर्ट करके, तो उसको बुक कर लीजिएगा, कोई वेट होल्ड करने की ज़रूरत नहीं है। और वेट कीजिए इस वीक की क्लोजिंग का। इस वीक कहीं ना कहीं बिटकॉइन के पास अगर हम वीकली चार्ट पे चलें तो मौका ही मौका है, ठीक है, नीचे जाने का। तो मार्केट में एक ड्रामा ख़त्म होता है तो दूसरा शुरू हो जाता है। एक अच्छी न्यूज़ आती है तो उसके साथ बैड न्यूज़ आ जाती है, ठीक है। तो जेनेसिस ने यहाँ पे मूव किए हैं 1.5 बिलियन डॉलर के bitcoin and Ethereum likely for creditor repayment. Creditor repayments की अगर हम बात करें उसके लिए यहाँ पे जेनेसिस का एक बड़ा मूवमेंट होता हुआ 1.5 बिलियन डॉलर्स के बिटकॉइन और इथीरियम को लेकर। तो बिल्कुल पूरा मार्केट गुलजार है किसका, लिक्विडेशन का। लिक्विडेशन का मार्केट पूरा गुलजार है। आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत बड़े और ह्यूज लिक्विडेशन। सोलाना तक ने 6 मिलियन डॉलर के लॉन्ग्स के लिक्विडेशन कर दिए और सभी कॉइन्स, क्योंकि सभी कॉइन्स में डंप आया बिटकॉइन के साथ साथ, सत्तर हज़ार से अब तक बासठ हज़ार का लेवल दिखा, दिखा दिया बिटकॉइन ने। और Ethereum one point two point eight million dollar longs के लिक्विडेट किए हैं एक घंटे के अंदर। बिटकॉइन की बात करें तो बिटकॉइन ने लॉन्ग वालों के पंद्रह मिलियन डॉलर लिक्विडेट किए हैं। अब आप नंबर देखो, एक घंटे के अंदर लॉन्ग वालों का पैंसठ मिलियन डॉलर चला गया।
चार घंटे में 109 मिलियन डॉलर। मार्केट ने पूरी बैंड बजाई है लॉन्ग्स वालों की, पूरा 300 मिलियन डॉलर का लिक्विडेशन हो चुका है। ये तकरीबन तकरीबन 2500 करोड़ रुपीस हो गए, ठीक है, जिसमें से प-, सबसे ज़्यादा पैसा तो लॉन्ग्स वालों का गया और 74 मिलियन डॉलर लिक्विडेशन हैं शॉर्ट के। तकरीबन तकरीबन 1 लाख ट्रेडर लिक्विडेट हुए हैं पिछले 24 घंटे के अंदर। नेक्स्ट हम बात करेंगे 27 जुलाई से 2 अगस्त कौन कौन से कॉइन्स ट्रेंड में रहे। 30 ट्रेंडिंग कॉइन्स कॉइन गेको की लिस्ट में टॉन सबसे ऊपर, layer 3, Solana, Solana, Kaspa, hash AI, bitcoin, Moomoo, Notcoin, Jupiter, Ethereum, Alpha Zero, mag, मागा हैट, नायरो, नायरो की बहुत सारी लिस्टिंग भी हुई है, पेपे भी रहा, लेयर ज़ीरो भी रहा, Kujira, render, Z K sync, मागा, ब्रेट, एथिर, डॉज विफ हैट, एनी वन प्रोटोकॉल, मॉग, Z K link, node A I, X R P, Arbitrum, Bittensor और आइज नेटवर्क। नेक्स्ट अपडेट है एक्स आर पी को लेके। 24 million X R P, 24 million X R P 13 million dollars के ट्रांसफ़र हो रहे हैं Binance से अननोन वॉलेट के ऊपर आज। तो अभी हमने बात की लिक्विडेशन की, बहुत सारे लिक्विडेशन हुए और इसी बीच someone got liquidated of 1688 Ethereum यानी 5.06 मिलियन डॉलर जस्ट नाउ। मार्केट में बड़े बड़े लिक्विडेशंस होते हैं और इसके भी लिक्विडेट लिक्विडेशंस हो गए 5 मिलियन डॉलर के, है ना। This guy still has 13.9 million dollar debt on Compound and the health rate is as low as 1.07. बहुत अच्छा और बड़ा लिक्विडेशन इस ट्रेडर का, इस वेल का, ठीक है। अक्टूबर से मार्केट अच्छी चली और नवंबर से नए ऑल टाइम हाई लगने शुरू हुए थे और आपको याद होगा बोंक और कैस्पा की बात हमने उस टाइम की थी नवंबर दिसंबर में, जब दोनों ये अपने नए ऑल टाइम हाई पे चल रहे थे। वही कैस्पा आज जो करंट प्राइस है 15 रुपीज़ का लेवल चल रहा है 0.18 डॉलर के साथ, लेकिन दिसंबर में नए ऑल टाइम हाई टच करने वाला कॉइन शांत हो गया था और अगस्त आठवां महीना इस साल का 2024 का पहली डेट 1 अगस्त को कैस्पा ने अपना नया ऑल टाइम हाई लगाया, यानी कल कितने का 17 रुपये तक लेवल पहुंच गए। और अगर आप देखेंगे यहाँ पे 0.01 की ये क्रिप्टो थी 26 मई 2022 की अगर हम बात करें, वहाँ तक लेवल चले गए थे। उस उस साल मार्केट गिर रहा था और 0.01 का क्रिप्टो आज 17 रुपये को भी हिट कर गया। पंप हुआ, प्राइस बढ़ा 1,20,000%।
इस टाइम पे अगर कोई इकोसिस्टम बढ़ रहा है वो सोलाना का। सबसे ज़्यादा पंप होने वाले कॉइन सोलाना के हैं और बहुत सारे नए क्रिप्टोज आ। इसी बीच सोलाना का एक और क्रिप्टो जिसका नाम है crypto A I robo dot com, इस कॉइन का नाम ही सी ए I R है और surprise the market with an 11,712% rise in just one week. सिर्फ एक हफ्ते के अंदर इस कॉइन की जो कीमतें हैं, फर्स्ट वीक इन जुलाई, सोलाना की बदौलत सोलाना के ऊपर जो कॉइन्स आ रहे हैं उनको अच्छा बेनिफिट यहाँ पे मिल रहा है। नेक्स्ट अपडेट है शिबा इनू को लेके। शिबा इनू की टक्कर में ना तो बिटकॉइन है ना ही कोई एसेट है। हाँ, बिटकॉइन कह सकते हैं हम एक अच्छा रिटर्न बिटकॉइन ने दिया है चौदह सालों के अंदर। टक्कर में इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि एक साल में जो शिबा इनू ने किया था वो अभी तक एक साल का जो रिकॉर्ड है ना वो शिबा इनू के नाम है। शिबा इनू ने एक साल में जो किया ना उस पर बिलीव करना ही बड़ा मुश्किल है, क्योंकि शिबा इनू ने एक डॉलर वाले को भी करोड़पति बनाया, सौ रुपये वाले को, हज़ार रुपये वाले को भी करोड़पति बनाया है ना। From zero to hero Shiba Inu surge 150 million percent in just four years. Four years में से हम 2022 के बाद का जो टाइम है ना, मतलब 2021 अक्टूबर के बाद का जो टाइम है उसको निकाल देते हैं, क्योंकि जो कुछ हुआ था वही हुआ था। वहीं पे 0.4 टाइम 086 के हाई लगाए थे 2021 के अंदर। तब से शिबा इनू ने 350% की रैली दिखाई इस साल। मार्केट में ना कॉइन कहते हैं ना, खिलाड़ी जितना पुरा मतलब पुराना हो जाए इसका मतलब ये नहीं है कि खिलाड़ी में अब दम नहीं है, है ना। और शिबा इनू के लिए हम ऐसा कह नहीं सकते कि वो पुराना हो चुका है, नहीं, अभी तो सेकंड बुल रन है शिबा इनू का, ठीक है। कोई पाँच साल, सात साल, आठ साल थोड़े ना हो गए हैं। तो जो पहले साल पहले आते ही मार्केट में इतना बड़ा धमाल किया, क्यों? क्योंकि आपको पता है शिबा इनू का प्राइस जब आया था ना मार्केट के अंदर, आप ये देख सकते हो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस ज़ीरो लेके आया था शिबा इनू, और आज की डेट में इसके प्राइस में चार ज़ीरो चल रही हैं, सिक्सटीन सेवनटीन की रेंज है। ये नया और प्रीवियस हाई लगा हुआ है एट्टी सिक्स का, ठीक है, जिसको ब्रेक करना कोई बड़ी बात नहीं है, जो इस साल हो भी सकता है। इसको ब्रेक किया तो एक ज़ीरो और कट जाएगी, ठीक है। और यहाँ से यहाँ तक जो लेवल आया ना, चार ज़ीरो रह गई दस ज़ीरो में से, छः ज़ीरो किल किया, बहुत बड़ा नंबर होता है छः ज़ीरो किल करना। और incredible 150 million percent increase ठीक है, ये बहुत बड़ा और बहुत ह्यूज नंबर है, आप इसको डिनाई नहीं कर सकते। शिबा इनु ने जो किया है वो बहुत बड़ा काम किया है। ठीक है, अभी पंप नहीं आ रहा, लेकिन उसके लिए आप और हम सिर्फ वेट कर सकते हैं और कुछ भी नहीं कर सकते। जब पंप का टाइम आएगा तो डेफिनेटली बड़ा पंप आएगा। ठीक है, जब टाइम आएगा तब पंप भी आएगा ही आएगा, कोई नहीं रोक सकता। ठीक है, तो आज की इस वीडियो को करेंगे यहीं पे एंड। बाकी अपडेट्स आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। किसी भी क्रिप्टो में अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हैं तो रिसर्च करें, वो बहुत ज़रूरी है। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।